Hello friends, welcome back to my channel. तो बिहार में स्कूल कब तक खुलेगा इसके बारे में इसमें दिया गया है और स्कूल खुलने के बाद किस किस सावधानी को बरतना है, तो आइए पूरी न्यूज़ को देखते हैं। लॉकडाउन के बाद सूबे में सबसे अंत में खुलेंगे स्कूल। तीन करोड़ बच्चों की सुरक्षा होगी चुनौती। बीईपी ने यूनिसेफ की मदद से बनाई गाइडलाइन। बिहार समेत पूरे देश में 14 अप्रैल तक लॉकडाउन है, इसके आगे भी जारी रहने के आसार है। लेकिन कोरोना संक्रमण को लेकर जब स्थिति सामान्य होगी, घर बंदी खत्म होगी, तो स्कूलों की सामान्य दिनचर्या सबसे आखिर में ही शुरू होगी, क्योंकि न तो केंद्र और न ही राज्य सरकार बच्चों की सुरक्षा को लेकर कोई भी जोखिम मोल लेना चाहेगी। जब स्कूल खुलेंगे तब भी इनमें पढ़ने वाले तीन साढ़े तीन करोड़ बच्चों की सुरक्षा के लिए स्कूलों की दिनचर्या में कई सारी पाबंदियाँ कायम रहेगी। सामाजिक दूरी बनाकर रखना कम चुनौती भरा टास्क नहीं होगा, कारण कि प्रदेश के सरकारी स्कूलों में न तो इतने वर्ग कक्ष है और न ही इतनी डेस्क बेंच। यहाँ तो कक्षाओं में बच्चे ठूसे रहते हैं, फिर बच्चों की आपस में घुलने मिलने की आदत भी एक दिन में नहीं जाएगी। ऐसे में बिहार शिक्षा परियोजना परिषद, यूनिसेफ, डब्ल्यू एच ओ और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की सलाह पर सरकार गाइडलाइन को सख्ती से लागू करने का मन बना लिया है। यह नीति सूबे के सभी निजी व सरकारी स्कूलों में लागू करने की तैयारी है। इसके तहत सुरक्षित स्कूल वातावरण बनाने पर जोर होगा। साबुन, स्वच्छ पानी के साथ स्कूलों में हैंड वॉशिंग स्टेशन तैयार होंगे। लगातार हाथ धुलाई और परिसर की स्वच्छता पर जोर देने के साथ अन्य जरूरी सावधानियाँ भी बरतनी होगी। स्कूल में ये संशोधन करने करने होंगे। स्कूल की शुरुआत और अंत में बच्चों को एक जगह इकट्ठा नहीं करना है। तो जैसे असेंबली वगैरह होता था तो बच्चों बच्चे एक जगह इकट्ठा होते थे, तो शुरुआत और अंत में बच्चों को एक जगह इकट्ठा नहीं करना। असेंबली, खेल और अन्य गतिविधियाँ जो भीड़ इकट्ठा करती हुए रद्द होंगी। तो खेल, असेंबली और इस तरह की गतिविधियाँ जो होती थी स्कूल में जहाँ पे बच्चे इकट्ठा होके करते थे, तो वो सब रद्द हो जाएगी, वो सब नहीं करना है। बच्चे डेस्क बेंच पर कम और एक मीटर की दूरी पर बैठेंगे। कम से डेस्क बेंच पर कम से कम डेस्क बेंच पर जब बच्चे बैठेंगे तो एक मीटर की दूरी बनाकर ही बैठेंगे। बच्चों को सुरक्षित दूरी के बारे में बताया जाएगा और उन्हें आवश्यक चीज़ों को छूने से मना किया जाएगा। कोविड नाइन्टीन के लक्षण और बचाव की जानकारी सभी को दी जाएगी। छात्र, शिक्षक और कर्मियों की उपस्थिति, अनुपस्थिति की ट्रैकिंग होगी। बीमार छात्रों, शिक्षकों, कर्मियों को स्कूल नहीं आना सुनिश्चित करना होगा। तो ये जो भी यहाँ पे दिया गया है संशोधन, सो संशोधन इसको फॉलो करना होगा सारे टीचर और बच्चे को। तो ये एक नया अपडेट है स्कूल से संबंधित। तो आगे जो भी अपडेट आता है उससे मैं आप लोगों को अपडेट करूंगी। तो शिक्षक शिक्षा से संबंधित तमाम खबरें मेरे चैनल पे आप लोगों को मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा लीजिए अगर आप इससे शिक्षा से रिलेटेड न्यूज़ जान देखना चाहते हैं तो। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।